लगभग 12 लाख लोग Maharashtra में ऐसे हैं जिन्हें दूसरा डोज देना है और केंद्र की तरफ से आपूर्ति नहीं हो पा रही। केंद्र सरकार ने ऐलान किया कि 45 से 18 के बीच में जिन लोगों को टीका लगेगा वो राज्य सरकारें जिम्मेदारी लें। हमने जिम्मेदारी ली, लेकिन टीके की आपूर्ति नहीं हो रही है, ये सच्चाई है। इसमें कहीं ना कहीं जो निर्माता है इस टीके के, वो बड़े पैमाने पे कमाई करने का कार्यक्रम उन्होंने बनाया है। सरकारें मांगती है राज्य की, तो केंद्र सरकार ने निश्चित किया है कि हम तय करेंगे किसे कितना दिया जाए। हमारी जानकारी है केंद्र की सरकार निजी अस्पतालों को 3 गुना ज़्यादा दर से इन कंपनियों को बेचने की परमिशन दे चुकी है। निजी अस्पताल जो इंजेक्शन 150 रुपये में सरकार को मिलता है, वे 600 रुपये में खरीद रहे हैं, 900 रुपये में लगा रहे हैं। हमें लगता है कि दवा बनाने वाली, जो वायल बनाने वाली कंपनी है टीके की, वो हज़ारों करोड़ का मुनाफा कमाने का जो कार्यक्रम था उसकी शुरुआत हो गई है और केंद्र सरकार बिना बताए देश को ये सारा कार्यक्रम शुरू किए हुए हैं। और 2-3 दिन से निजी अस्पतालों में जो हम मुफ्त लगाना चाहते थे टीका, वो 900 रुपये और 1000 रुपये लेकर निजी अस्पताल लगा रहे हैं, जिसकी परमिशन केंद्र सरकार ने कंपनियों को बेचने की दी है और बड़े पैमाने पे वो कार्यक्रम शुरू हो गया। मुंबई महानगर पालिका ने <clears throat> letter of intent निकाला है 1 करोड़ डोज के लिए। कौन सी कंपनी, खास करके दो जो भारत की कंपनी है, जो निर्धारित दर है क्या उससे ज़्यादा पैसा जाती है, ये जो LOI float किया गया है उससे जानकारी मिलेगी।